हेलो दोस्तों, Johar Poultry यूट्यूब चैनल में स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को पता है ना दोस्तों कि Johar Poultry यूट्यूब चैनल में farming से रिलेटेड जानकारी आप लोगों के लिए लाता रहता है, इसलिए आप लोग भी अपना सपोर्ट देने के लिए Johar Poultry यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल बटन को ऑन कर दीजिए। तो आज का टॉपिक है SDS का प्रॉब्लम एक पोल्ट्री फार्म में हो जाए तो उसको एक पोल्ट्री फार्मर आसानी से कैसे दूर करे। तो चलिए बिना बकबक किए video को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि SDS का प्रॉब्लम अगर एक फार्म में हो जाए तो उसको फार्मर आसानी से कैसे दूर करे। सबसे पहले इसका समाधान जानने से पहले इसका कारण को जान लेते हैं, क्योंकि कारण जानने से इसका समाधान करने में आसानी होगा। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि जब से कोब 400 और कोब 430 ब्रीड का चूजा आया है, जिसका ग्रोथ बहुत फास्ट है, कहने का मतलब है तेज़ी से वजन आता है। कहने का मतलब पहले जो बर्ड 35 दिन में सवा के जी का वजन आता था, अब का बर्ड 35 दिन में दो से सवा दो के जी का वजन आता है। और जहां पहले दाना साढ़े तीन चार के जी खा करके दो पौने दो के जी का वजन आता था बयालीस से पैंतालीस दिन में। कहने का मतलब है जितना जल्द जितना कम दाना खाकर तेज़ी से वजन आए, इसका उपाय किया गया। कहने का मतलब जितना संभव हुआ एफसीआर को कम किया गया। बस यही कारण है इस प्रकार का समस्या का होने का। और इससे आप या मैं भर परेशान नहीं, इससे पूरी दुनिया के पोल्ट्री फार्मर परेशान है। पर इस SDS का समाधान किया जा सकता है। अगर समाधान करना चाहते हैं तो video को पूरा देखिए, वरना स्किप करके जा सकते हैं। अगर देखना है तो पूरा शुरू से अंत तक पूरा देखिए, वरना स्किप कर करके देखने से अच्छा है या तो पूरा देखिए वरना मत देखिए, क्योंकि अधूरा ज्ञान बहुत खतरनाक होता है। तो चलिए सीधे मुद्दे की बात करते हैं। जब भी चूजा लाएं तो farming में फीडिंग का एक तरीका बनाएं कि बर्ड को किस प्रकार से फीडिंग कराएं कि इस प्रकार का समस्या ना हो। इसके लिए मैं पहले ही एक video बनाया हूं, जाकर देख सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जाकर देख सकते हैं। पर अगर इस प्रकार का समस्या अगर हो गया हो तो उसका हम लोग किस प्रकार से दूर करते हैं उसको जानते हैं। सबसे पहले अगर बिना किसी कारण का बर्ड रोज दो चार पलट पलट कर मरने लगे, खास करके मेल बर्ड यानी कि हेल्दी मुर्गा सबसे बड़े बड़े अगर पलट पलट कर मरने लगे तो सबसे सटीक उपाय है कि उनका फीडिंग को थोड़ा कम कर दे, यानी कि उनका ग्रोथ को थोड़ा धीमा करके। कहने का मतलब है दोस्तों कि उसका ग्रोथ को थोड़ा स्लो कर दे, इससे इस प्रकार का समस्या में कमी आता है। और दूसरा उपाय, फार्म के अंदर बर्ड को बार बार तंग ना करें, क्योंकि जब हम लोग भाग भाग कर दाना पानी लगाते हैं तो उस समय इस प्रकार का समस्या अधिक देखा गया है।
और फार्म में शोरगुल से बचाएं। अब पिलाने की बात करते हैं। उनका पीने का पानी में रोज़ इलेक्ट्रोलाइट दोपहर के पानी में मिलाएं, इससे भी इस प्रकार का समस्या में कमी देखा गया। और इन सभी उपाय को करने के बाद भी अगर SDS का समाधान ना हो तो उसका सटीक और कारगर उपाय हम लोग जो करते हैं, इससे इस समस्या का समाधान हो ही जाता है। इस प्रकार से स्क्रीन में जो आप देख रहे हैं, घोल तैयार करें। इसके लिए 50 ग्राम कॉपर सल्फेट और 700 ml distil water और 300 ml vinegar का एक घोल तैयार करें। और अगर सारा उपाय करने के बाद भी ये SDS का प्रॉब्लम दूर ना हो रहा हो तो ये उपाय करें और इस घोल को दोपहर का पानी में 4 घंटा का पानी में लगाएं, ये समस्या दूर हो ही जाता है 2 से 3 दिनों के लिए। अगर इसका डोज जानना चाहते हैं तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं या व्हाट्सएप में भी जान सकते हैं। हाँ तो दोस्तों, video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगे तो लाइक करें और किसी प्रकार का सवाल हो तो पूछ सकते हैं। और किसी और विषय में video देखना चाहते हैं तो कमेंट करें और इस video को शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के पास। तो फिर मिलते हैं नए video के साथ, नए टॉपिक के साथ, Johar Poultry यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।